मेरे नाम आशिश प्रकाश और आप सभी का वेताल यूट्यूब चैनल पर स्वाहत है आज की कॉमिक स्टोरी नफरत के शोले, लीफाउग द्वारा रचित, साइबेरी द्वारा चिंतरंकित, इंदरजाल कॉमिक संक्या नंबर 293, टाइमस ओफ इंडिया प्रकाशन द्वारा एक जनवरी 1978 को भारत में प्रकाशित की गए बियलवन से उत्तर पूरों में एक उचा पहाड है, आज होँआ बहुत घना जंगल और उस घने जंगल की बीच में खंडर है ये खंडर एक शक्तिशाली हफशी समराच जी की राजदानी नियापुरा के हैं उसके महल फ्रांस के महलों जैसे थे, विद्वान, शुर्वीर और सुंद्रियां वहां दरबार की शुभा बढ़ाती थी कारवा दुनिया भर से दौलत वहां लेकर आते थे वहां सबसे महान समराच हुआ था जुनकर जो मेरे पुर्खे विताल का तोस्द बन गया था उस जवाने में उसकी बड़ी शान बान थी उसके महल बाग, तेवार, खेलकुद का आयुजन करता था समराच जुनकर का समराच ये दोनों तरफ समुंद्र से गीरा था सहासी ऐसा था कि शेर आदी का शिकार तीर कमान से करता था एक बार शिकार के दोरान शेर से सामना हो गया वो उस पर जप्टा, समराच का निशाना उस दिन चूक गया था मैं और समराच के साथ था, मैं शेर से भिड़ गया मैंने एक बार फिर अपने उस दोस्त की जान बचाई यही तो सची दोस्ती है जिसके लिए जान की बाजी भी लगा सकते हैं हम दोनों की दोस्ती और गहरी हो गई थी हम अक्सर मिला करते थे हम दोनों कभी कभी साथ में अभ्यास करते थे हम लगवक ऐसे असंबाव से शिकार भी करते थे फुरसत के समय शत्रंच खेलते थे एक दिन जुनकर मुझसे बोला मैंने सुना है कि अरब बादशा बिकारी के बेश में प्रजा के बीच में जाकर उनकी दशा का पता लगाया करता था मैं भी ऐसा करूँआ कुछ मुहिनवाद जब मैं उससे मिल ले गया तो पता चला जुनकर बिना किसी को बताए कहीं चला गया लगता है एक राच जब सारा महल सो रहा था तो वो निकल गया संत्री भी सो रहा था एक आम आदमी के समान चल पड़ा जहां बिन शानबान और समराड के ताज के उसे कोई नहीं पैचान पा रहा था वो जीवन यापन के लिए जो काम मिलता था कर लिया काता था जहां कड़ी मजदूरी करते थे और बदले में पैसा मिलता था वहां लोगों से जोर जबरसी से काम में लेते थे शाम को सभी मजदूर मौज उड़ाते थे कभी कभी उनका भाग्ये भी चमक जाता था एक दिन कुछ लोग जुनकर पर नजर लगाए हुए पीछा कर रहे थे जुनकर मजदूर के वेश में राज्ये की सबी बाते जान राता अगर कोई करने चुका है तो जेल में डालते थे जुनकर की दोस्त ने का यह सब बाते समराट को पता हुनी जाए जुनकर ने बोला समराट पर बहुत बहुरुसा है तुमें उसके दोस्त ने कहा है सुना है वो बहुत अच्छे हैं कुछ लोग अभी भी इन पर नजर लगाए हुए थे जब जुनकर और उसका दोस्त कुछ पीने के लिए होटल जाते हैं वहाँ अजनवी उनको साथ में पीने का नियोता देते हैं शायद वे दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे थे जुनकर पीते ही बेहुश हो गया था और दोनों अजनवी उसे उठा कर ले जाने लगते हैं जेमी ने कहा ये नहीं हो सकता मेरा दोस्त तो पूरी बोतल पीने पर भी नहीं लड़ खडाता जब दरबार को समुराट की चिंता हुई तो उसकी फौर ने पूरा जंगल चान डाला और वो कहीं और था जिसे मार कर बेहुश कर दिया था जुनकर को नाव में लेकर चल पड़े बेचने के लिए और उसे बेच दिया जहाज पर गुलामी करने के लिए जुनकर की होश में आने से पहलिया बेडिया लग चुकी थी शान शौकत वाला समुराट जुनकर गुलाम हो गया था उसे नहीं पता था कि वो कहां पर है इदर जुनकर का दोस्ट जेमी को होश आया तो होटल मालिक से पूछा उसने कहा तुमारी शराब में कुछ मिलाया था उन अजन्योबियों ने जेमी ने पुछा कहां गए मेरे दोस्त को लेकर उसे वे उठा ले गए वे गुलामों के सुदागर हैं जेमी जुनकर के सिपाई मुझसे मिले और जुनकर के गायब होने की जानकरी दी ज ynंगर भर में संदेश भीजा समरार जुनकर को खुजो वेताल का हुकम है संदेश नगारों के दौरा उरुचणा जब जुनकर को होश आया तो उसे सच्चाई पता चली जो से गुलामों के सुदागरों ने बेज दिया है लेकिन जुनकर को गुलाम बनना राजी नहीं था, उसने विरोत करना शुरू कर दिया, बोला मैं जुनकर हूँ यहां नहीं रूँगा, इस बात पर उसे कुल उसे पिटा गया, इधर जुनकर के सिपाही और जंगल वासी समुरार को खोज रहे थे, जो वैर्थ था, क्योंकि करने वालों ने बताया कि उसका दोस्त कहा है और कौन ले गया था, जेमी को गुलामों के सुधारों को पता चल गया, फिर क्या उसने उनको धमकाया कि जहाज पर ले चलो, जिस पर उसके दोस्त को बेचा गया, जैसे तेसे वे मान गये, आखिरकार उनको मौत का डर था, इ जहाज के सरदार ने कहा, जहाज रावान अहुजरी से पहले अगर ये ठीक नहीं हुआ, तो पत्थर बांद कर समुंदर में फेक जाना, शार्प खा जाएजी, जहाज पर दूसरे गुलामों ने उसकी मदद करियों समझाया, जुनकर भी परेशान हो गया था, एक सकता था, लेकिन वो खबर कैसे करेगा, और इसी कोशिश में जेमी था, अपने दोस्त को बचाने के लिए कोशिश कर रहा था, बीहडवन में सब कबीलों ने अपने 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 अलाकों में उसे ढूंडा, पर समुराट का निशान तक नहीं मिला, शायद उसके दरबार जुनकर भवष्य की चिंताओं में ढूबा था, गुलामों जेसा बरताओ, जहाज रवाना होने की तैयारी, पाल लगा आओ लंगार उठाओ, जहमी अपनी कोशिश कर रहा था, जल से जल जहाज पर पहुशना चाहता था, जुनकर जहाज मैं हूँ जहमी, जुनकर इस नाव को तोप से उडा दो, जेमी जंगल में विताल को पुकाना, विताल कहना, जाओ जाओ जिल्दी जाओ, विताल उसे पुकाना वो खुद आ जाएगा, जेमी ने जवाब दिया, विताल समझ गया, जुनकर मैं समझ गया, तमाके से जेमी की नाव तबाह हो गया, रवाना होने लगा चलाओ चलाओ तेज चलाओ गुलाओमों के साथ जुनकर समुद्री यातरप पर रवाना हो गया लेकिन जुनकर परिशान था उसका बहाद दूर्दोस जेमी की नाओ तबाह हो गई थी एक आशा वो भी खत्मा और भागे ने जेमी पर भागे से जेमी मेहनत कर नहीं तो तुझे भी शार्कों के हौले कर देंगे तेरे दोस की तरह जुनकर का दोस जेमी जंगल को चल दिया जंगल में विताल को बुकाना वो खोड़ा जाएगा और सब कहना जेमी अपने आप में बड़ बड़ा रहा था जुनकर ने यही कहा था इसमें कोई पर विताल क्या होता है पूरे जंगल में एक ही आवाज विताल विताल जुनकर ने बुलाया है विताल विताल जुनकर ने बुलाया है जेमी को लगा जुनकर शायद बुकार में बहग गया होगा और मुझे यह बक्वास बातें बोलने के लिए बोल दी पर जेमी ने जुन कर को वादा किया था जंगल वालों की कहवा थे विताव की हजारों आखें और कान हैं हवा में कई नगारों के आवाज गौझ उटी विताल जुन chapra ने बुलाया है जुनकर विताल को पुकारता है निर्जद जंगल में कोई पुकारे तो बूर्थी लगेगा हर तरफ नगारे बज रहे थे लेकिन क्यों जी में को क्या पता था कि ये उसी के कारण बज रहे हैं और ये ख़बर आखिरकार मुझ तक पहुंच गई मुझे बता में हैं मैं उससे मिलने जाता हूं शायद जुनकर का कोई पता मिले वह जीवे तो मुझे बताया गया वह गोरा आदमी विताल शिकर के पूर्व की तरफ देखा गया था मैं अकिल ही निकल पड़ा जल्दी पहुँच जाऊंगा जेमी भी पुकार पुकार कर ठक गया था न मैंने जेमी से पुछा तुम मुझे क्यों पुकार रहे हो जुनकर का नाम लेकर जेमी बोला तुम वितालो तुम आदमी हो या पहाड आदमी या पहाड और जेमी चक्रा कर बेहोश हो गया जेमी समलते हुए बोला माफ करना बेहोश हो गया वह चोटी और तुम बहुकल ए या जेमी ने बताया मर जाता तो छुटकारा पा जाता राजा के जहाज पर गुलाम है माश्चरी चकित हो गया जुनकर गुलाम असंभव है ये बात मैंने जेमी को पकड़ लिया और पूछा क्यों जूट बोल रहे हो कहां है जुनकर जेमी घबराते हुए बोला नहीं वो मे को से भेजा कहा तुम उसे बचावगे मैंने जेमी को बताया तुम्हें मालम है तुम्हारा वो दोस्त न्यापूरा का समराथ है जेमी ये जानकर अचंबित हो गया जुनकर समराथ है मैं और जेमी निकल पड़े जुनकर की Оगश जुनकर को गुलाम की तरह रखा जा रहा अब उससे सहन नहीं हो रहा था वो जहाज के जलादों से फिर गया सरदार को भी पीड़ गया जल्दी उसे काबू कर लिया मार पीट कर अद्मरा कर लिया सरदार ने कहा इसने मुझ पर हाथ उठाया इसे यातनाए देंगे सबसे पहले शुरू करो डूपकियों से डूपकियां याने आदमी को जहाज के नीचे से दूसी तरफ खेचना प्राचिन काल की सजा जिसमें आदमी अक्सर मरी जाता है जुनकर को जहाज से लटकाया गया और सजा देने के लिए जहाज के नीचे से दूसी तरफ खेचा गया लेकिन जुनकर मुझबूत था लेकिन कब तक पर मदद आ पहुँची थी जेमी ने बताया वो है राजा का जहाज जिसमें मेरा दोस्त मेरा मतलब समराज जुनकर गुलाम है तुम यही ठरो और मैं पानी में कूट पड़ा मैं जहाज की तरफ बढ़ रहा था जहाज जुनकर को सजा मिल रही थी लेकिन एक और मुस्यबत देखी शार्क जब जुनकर नीचे गया में भी पानी के नीचे अंदर आ गया जहाज शार्क उसकी तरफ बढ़ रही थी सबसे पहले छूरे से एक ही वार से शार्क को ठिकाने लगा दिया जुनकर को यातनाओं से आजात करा है और मरी भी शार्क को रसी से बांद कर समराट के साथ लौट पड़ा जुनकर मैं बहुत जान थी मैं भी उसे लेकर नीचे से निकल पड़ा इदर जहाज के उपर लोगों को लगा कि रसी कहीं फज गई है और बहुत भारी हो गई है जब रसीयों को कई आदमी ने मिलकर खेचा तो वे सभी आश्चे रिचे की तरह गए उन्हें ये समझ नहीं आ रहा था कि गुलाम कहां गया और शार्क कहां से आ गई शार्क पर खोपड़ी का निशान देख कर वे सभी चक्रा गए इस भी जेमी चक्र में पड़ा हुआ था वो आदमी है या पहार और मेरा दोस्ट जुनकर सचमुच समराट है वो ये भी सोच रहते विताल जहाज पर पहुँचा या किसी शार्क के पेट में पर मैंने अपना काम खतम कर दिया था जुनकर को बोला गहरी सास लो जुनकर फिल गोता लगाना है मैं कुछ समय बाद अचानक से जेमी खुश होकर किनारी की तरफ भाग ला वा आ गया मेरा दोस्ट जुनकर साथ में है और उख खुश हो गया ये ठीक तो है जुनकर ने बड़ी तकलीफे जेली बेहसाब पानी पी गया मैं उसे ठीक करने की कोशिश करता हूँ कुछ देर बाद जुनकर होश में आया और बोला जेमी विताल तुम लोगों ने मुझे बचा लिया बार बार डुपके जान ले सकती थी मैंने जुनकर को सहरा दिया जेमी बोला जुनकर मुझे पता नहीं था तुम समराठ हो जुनकर ने जवाब दिया किसी को पता नहीं था इस कारण में मर जाता ठक गया हूँ मैंने जुनकर को पेड के सहरे बढ़ाया बोला यहां अराम करो कुछ ताकत आ जाएगी तब घर चलेंगे और क्या क्या पता लगाया तुमने मामुले आदमी बनकर जुनकर ने जवाब दिया पता चला की गुलामी क्या होती है मेरे राज्यम गुलामी अब नहीं होगी उसे तुरंद खत्म करूँगा और जहाद का सरदार राजा उसे तो मैं कभी नहीं बुलूँगा उसे सच मुझ कभी नहीं मिलगा उसे जरूर एक बार मिलना होगा माहल के दरवाजे पर जुनकर बोला मैं गया था तब ही चोकीदार सो रहा था और अभी भी सो रहा है जब दरवारियों के समराट के आने की खबर लगी तो वे सभी अती उत्साहित हो गए और खुशी मनाने लगे जुनकर के बेटे ने उससे पुचा हजूर पूछ सकता हूँ कि आप कहा गए थे समराट ने जवाब दिया नहीं राज़कुमार समराट जुनकर जिसे अचानक गायब हुआ था वैसी अचानक लौट आया था उसी समय जहाज पर सरदार राजा को समराट का खास तोर से निजी आमांतन पत्र मिला वो भी सोचने लगा कि क्या वो समराट को जानता है जब दोनों को आमना सामना होता है जुनकर बोला पधारी राजे जी चहाज पर और डुक्या दी है किसी को राजा ये देखकर सुनकर खवरा गया मैं तुम्हे भूला नहीं हूँ तुमने जैसी रहम मुझ पर किया वैसे ही तुम पर हो दी दस सालों की कड़ी महनत की सजा और मैं आज ही ऐलान करता हूँ हमारे राजे में सब को खबर करो कि आज से गुलामी खत्म कर दी गई है हमेशा हमेशा के लिए विताल और जुनकर की दोस्ती पर आज की कहानी आपको पसंद आई होगी आशा करता हूँ अगले अंक में हम जो इसके ओपर लेके आने वाले हैं सातुर विताल उसके ओपर कोई स्पैसिफिक कहानी ली फॉक दौरा तो रचित नहीं है लेकिन जो भी जानकरी उसके अंकों में मिली है इंतजाल कॉमिक्स के उसको मैं आपके सामने रखूँगा क्योंकि वो रिलेट करेगी आगे के जो भी अंक रहेंगे सभी को विताल चलता फिरता प्रेट